सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल Balaji Study Adda को और इस बेल आइकन पर क्लिक कीजिए for latest update.
Welcome to Balaji Study Adda.
नमस्कार दोस्तों, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। जैसे कि हम UPTET के प्रैक्टिस सेट सॉल्व करा रहे हैं, तो इससे पहले हमने पर्यावरण अध्ययन यानी कि इन्वायरमेंट सेक्शन जो है आपका, उसका प्रैक्टिस सेट नंबर चौदह जो है वो देखा था। यदि आपने नहीं देखा है, साइड में आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा। कंप्लीट प्लेलिस्ट आप प्लेलिस्ट में जाकर या वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक में देख सकते हैं। आज हम देखेंगे ईवीएस का प्रैक्टिस सेट नंबर पंद्रह। तो इसके अंतर्गत हम तीस बहुत ही अच्छे प्रश्न देखेंगे, क्योंकि आज के जो प्रश्न है आपको काफ़ी कुछ कुछ प्रश्नों में लेवल हाई भी जो है वो देखने को मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं प्रश्न नंबर 121 से। प्रश्न आपका कह रहा है कि कौन सा बायोम सबसे कम जैव विविधता तथा जैव भार वाला बायोम है? तो सबसे कम जैव विविधता तथा सबसे जैव भार वाला जो बायोम है उसका नाम है टुंड्रा बायोम। ऑप्शन वन आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न 122 है, निम्नलिखित में से कौन सी एक हिमालयी वनस्पति की जाति नहीं है, आपको बताना है। तो हिमालय में आपका जो सबसे फेमस है वो सिल्वर फर है, ध्यान रखिएगा, काफ़ी बार पूछा जाता है। तो सिल्वर फर भी आता है, जुनिपर भी आता है और स्प्रूस भी आता है, परंतु महोगनी जो है ये आपका जो सदाबहार वन है उनमें आ जाता है, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर टू जो है वो सही हो जाएगा। यहाँ पर पूछा गया था कौन सा नहीं है हिमालय वनस्पति की जाति में। अगला प्रश्न 123 कह रहा है, पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के बनने से पहले इस मंत्रालय का क्या नाम था? तो पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के बनने से पहले इसका नाम क्या था? सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर वन, महासागर विकास मंत्रालय। ऑप्शन वन आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है 124, जनसंख्या का अधिकांश भाग पेयजल के माध्यम से विकिरण की उच्च मात्राएँ ग्रहण करता है, क्योंकि इसमें निम्न तत्व पाए जाते हैं। आपको नाम जो है वो बताना है कौन सा तत्व सही होगा। तो आप देख रहे हैं आज के प्रश्न काफ़ी हाई लेवल के भी आपको देखने को मिल रहे हैं। तो देखते हैं इसमें तीस में से कितने प्रश्न आपके सही होते हैं। वीडियो के मेन कमेंट में अवश्य बताइएगा। तो चलिए बात करते हैं उत्तर की। सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर वन, रेडियम 226 और रेडॉन 222, ये आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है कि भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्र का लगभग 20 प्रतिशत क्षेत्र वन के रूप में है और कुल वन क्षेत्र में लगभग 40 प्रतिशत सघन है। दूसरा ऑप्शन है आपका राष्ट्रीय वन कार्यक्रम का उद्देश्य भारत के एक तिहाई जो क्षेत्र है उसको वृक्षों या वनों से ढकना है। तो आपको ये दो कथन दे रखे हैं। अब आपसे ये बता, यहाँ पर पूछा गया नीचे कि आपको बताना है उपरोक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है। आपको बताना है क्या दोनों सही है, एक सही है या एक दोनों गलत है। तो इन चारों में से आपको बताना है। तो चलिए बात कर लेते हैं उत्तर की। सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर वन, यानी कि जो दूसरा कथन है वो सही है। आपका राष्ट्रीय वन कार्यक्रम का उद्देश्य भारत के एक तिहाई क्षेत्र को वृक्षों वनों से ढकना है, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न 126 है, अगुलहास धारा चलती है, किसमें चलती है आपको ये बताना है। तो चार ऑप्शन आपके यहाँ पर दे रखे हैं। चलिए बात करते हैं उत्तर की। सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर वन, हिंद महासागर में जो है वो चलती है। ऑप्शन वन आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न 127 है, खाद्य श्रृंखला के अंतिम सिरे पर होता है, क्या होता है आपको बताना है। अपघटक, उत्पादक, प्राथमिक उपभोक्ता या द्वितीयक उपभोक्ता। तो बात करते हैं उत्तर की कौन सा सही होगा। तो सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर वन, यानी कि अपघटक जो है वो आपके अंतिम सिरे पर आ जाएगा। अगला प्रश्न 128 देखते हैं। इसके अलावा वीडियो पसंद आए, वीडियो में अच्छे अच्छे नए प्रश्न पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी अवश्य कर दीजिएगा। प्रश्न है आपका अगला 128, प्रश्न है किसी पारितंत्र में होते हैं, तो आपको बताना है क्या होते हैं। तो यहाँ पर देखिए कुछ ऑप्शन आपको कंफ्यूज करने के लिए भी दिए गए हैं, उत्पादक, उपभोक्ता और अपघटक। तो ये होते हैं, परंतु आपको एक ऐसा ऑप्शन सेलेक्ट करना है जिसमें ये सारी चीज़ें आ जाती हैं, और वो आपका कौन सा सही होगा ऑप्शन, ऑप्शन नंबर फोर, यानी कि जैविक तथा अजैविक पदार्थ। वहाँ पर आपका उत्पादक, उपभोक्ता, अपघटक, शाकाहारी, मांसाहारी, पौधे, जंतु सब कुछ आ जाएगा। तो आपका यही जो है वो ऑप्शन फोर सही हो जाएगा। अगला प्रश्न 129 है, कार्बन क्रेडिट की संकल्पना निम्नलिखित में से किससे उद्भूत हुई थी। प्रश्न को ध्यान से समझिएगा क्योंकि ये प्रश्न हम आपको दे रहे हैं, आपको कमेंट सेक्शन में इसका उत्तर बताना है। जैसे कि सभी वीडियो में हम आपसे एक ना एक प्रश्न पूछते हैं, इस वीडियो का आपके लिए यही प्रश्न है, आपको कमेंट सेक्शन में इसका उत्तर बताना है। कार्बन क्रेडिट की संकल्पना निम्नलिखित में से किससे उद्भूत हुई है। चार ऑप्शन है, पहला है पृथ्वी शिखर वार्ता रियो डी जेनेरियो, दूसरा है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, तीसरा है क्योटो प्रोटोकॉल और चौथा है जी एट शिखर वार्ता हीली जेंडाम। तो आपको इन चारों ऑप्शन में से बताना है, वीडियो के मेन कमेंट में टाइप करके देखते हैं कितने लोग इसका उत्तर सही देते हैं। अगला प्रश्न 130 कह रहा है, रेडियोधर्मी प्रदूषण से संबंधित निम्न कथनों में से कौन सा सही है? तो यह पशुओं में आनुवांशिक परिवर्तन लाता है, बिल्कुल लाता है। रेडियोधर्मी प्रदूषण सीधे सीधे जो आनुवांशिकता है उस पर प्रभाव डालता है। ये मृदा में विद्यमान विभिन्न खनिजों को असंतुलित कर देता है, तो इस पर इतना गहरा प्रभाव नहीं पड़ता है, या कह सकते हैं बी ऑप्शन आपका इतना सही नहीं है। तीसरा है कि यह रक्त संचार में व्यवधान पैदा करता है, बिल्कुल करता है, और ये कैंसर पैदा करता है, बिल्कुल करता है, यानी कि आपका ए, सी और डी जो है वो सही है, जो कि आपका ऑप्शन नंबर तीन में जो है वो दे रखा है, ये आपका जो है वो सही हो जाएगा। मृदा में इसमें विद्यमान जो विभिन्न खनिज है उनको असंतुलित जो है वो ना करके कह सकते हैं उसकी जो आगे आने वाली पीढ़ियाँ उस पर प्रभाव अगर उसको आनुवांशिकता की दृष्टि से जो है वो देखा जाता तो आपका जो है वो सही हो सकता था। वैसे आपका जो है वो ऑप्शन तीन जो है वो ज़्यादा सही है। देखते हैं चलिए अब अगला प्रश्न 131 प्रश्न है आपका, स्केलेरोफाइट्स शब्द का प्रयोग क्यों किया जाता है? चार ऑप्शन है, आपको बताना है कि क्यों किया जाता है। तो चलिए बात करते हैं उत्तर की, कौन सा सही होगा? तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, झाड़ी पौधों के लिए किया जाता है। अगला प्रश्न 132 है, पारिस्थितिकी के परपोषी घटक कौन से नहीं है? एक होता है आपका परपोषी, एक होता है स्वपोषी। स्वपोषी जो अपना भोजन स्वयं बनाए, परपोषी जो दूसरों पर डिपेंडेंट हो। पर में यहाँ पर जो वर्ड लगा है उससे भी आप इसे समझ सकते हैं। अब आपको बताना है कौन सा परपोषी घटक नहीं है, तो आपको इसमें छांटना क्या है, आपको ये बताना है कि कौन-कौन से जो है वो इसमें स्वपोषी हैं। अब देखिए हरित जो जीवाणु है ये आपका स्वपोषी में आता है, आपको अन्य ऑप्शन चेक करने की जरूरत नहीं है। परपोषी घटक जो है, गाय जो है आपकी स्वपोषी में नहीं होती है, वो परपोषी में ही आती है, जबकि यहाँ पर आपको छांटना क्या था, परपोषी घटक नहीं है, तो गाय नहीं होगी, हिरण भी जो है वो नहीं होगा, शेर भी नहीं होगा, आपका ऑप्शन वन जो है वो सही हो जाएगा, हरित जीवाणु। अगला प्रश्न है 133, जीवधारियों का कौन सा वर्ग नाभिकीय विकिरण के प्रति सर्वाधिक संवेदनशील है? चार ऑप्शन है, आपको बताना है कौन सा सही होगा। ऑप्शन वन, टू, थ्री या फोर। चलिए बात करते हैं उत्तर की। सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर तीन, स्तनपायी जो है वो आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है 134, पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी का भौतिक घटक है। चार ऑप्शन है, आपको भौतिक घटक जो है इनमें से बताना है। तो वन, टू, थ्री, फोर या कौन सा जो है वो ऑप्शन सही होगा। तो चलिए बात करते हैं उत्तर की। सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर तीन, प्रवाहित जल आपको स्पष्ट अलग दिख रहा है। कभी-कभी आपको ये पता नहीं होता है कि भौतिक घटक क्या है, तो आपको क्या करना होता है, चार ऑप्शन में से जो भिन्न है उसको छांट लीजिए, आपका उत्तर कभी गलत नहीं होगा। देखिए जंतु, वनस्पति, सूक्ष्म जीव सभी आपके एक कह सकते हैं सजीवता का गुण प्रदर्शित कर रहे हैं, परंतु प्रवाहित जल आपका सजीवता का गुण प्रदर्शित नहीं कर रहा है, तो आप ऐसे भी आपका ऑप्शन तीन जो है वो सही हो जाता। अगला प्रश्न देखते हैं, स्टोन कैंसर जैसे खतरे का प्रमुख कारण किसे माना जाता है? चार ऑप्शन है, आपको बताना है कौन सा सही होगा। ऑप्शन वन, टू, थ्री या फोर। बात करते हैं उत्तर की, सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर वन, अम्ल वर्षा जो है वो सही हो जाएगा। और अम्ल वर्षा पर आपके प्रीवियस ईयर में भी काफ़ी प्रश्न पूछे जाते हैं कि कौन सी जो है वो गैसें उत्तरदायी हैं, तो उनको मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ। अगला प्रश्न 136 है, विश्व तापमान में वृद्धि का परिणाम कौन सा नहीं है, आपको बताना है। सबसे ज़्यादा गलती यहाँ पर लोग करते हैं, जो नहीं वर्ड है उसको नहीं पढ़ते ध्यान से, तो ध्यान रखिए यहाँ पर पूछा है कौन सा नहीं है। तो चार ऑप्शन है, थोड़े से बड़े ऑप्शन है, मैं थोड़ा सा आपको समय इसमें ज़्यादा दे रहा हूँ। पहला ऑप्शन है समुद्री जल स्तर वृद्धि, दूसरा है हिमानी संकुचन, तीसरा है ऋतु चक्र में परिवर्तन, चौथा है ज्वालामुखी उद्गार में वृद्धि। तो सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर फोर, यानी कि ज्वालामुखी उद्गार में जो वृद्धि है ये विश्व तापमान में वृद्धि का कारण नहीं है, बाकी सभी जो है वो कारण में आ जाएंगे। अगला प्रश्न 137 कह रहा है कि प्रत्येक खाद्य श्रृंखला समाप्त होती है, किस पर समाप्त होती है? अभी इससे ही संबंधित एक प्रश्न आया था, वहां पर सबसे अंतिम पूछा था अपघटक जो है आपका वहां पर उत्तर सही था। आपको प्रश्न याद होगा तो प्रश्न था खाद्य श्रृंखला के अंतिम सिरे पर होते हैं तो अपघटक था। इसी को थोड़ा सा घुमाकर पूछ लिया गया कि प्रत्येक खाद्य श्रृंखला समाप्त होती है तो अपघटक पर। तो देखिए अलग-अलग तरीके से प्रश्न पूछने का तरीका हो सकता है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन यूनेस्को धरोहर स्थान है? यूनेस्को धरोहर से भी अब प्रश्न काफ़ी पूछे जाने लगे हैं, तो ये आपको पता होना चाहिए जो मेन मेन ऐड किए गए हैं। तो इन चारों में से आपको बताना है कौन सा सही होगा। चलिए बात करते हैं उत्तर की। सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर वन, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान जो है आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है 139, खाद्य जाल में ऊर्जा का प्रवाह होता है, तो कभी भी पूछे कैसा प्रवाह होता है, सदैव एक दिशीय होता है। आपका ऑप्शन वन जो है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न 140 है, पर्यावरणीय निश्चयवाद के प्रतिवादक कौन थे? काफी अच्छा प्रश्न है, आपको बताना है पर्यावरणीय निश्चयवाद के प्रतिपादक जो है वो कौन थे। प्रश्न आज के सभी अच्छे हैं, इसीलिए मैंने आपसे कहा था लास्ट में स्कोर अपना अवश्य बताइएगा कि थोड़े से आप इन्हें टफ लेवल की श्रेणी में रख सकते हैं, तो इसमें कौन कितना जो है वो स्कोर करता है ये जानना जरूरी है। तो चलिए बात करते हैं उत्तर की। सही उत्तर हो जाएगा आपका option number one, Carl Ritter जो है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, 141 आपको प्रदूषक दे रखे हैं और उस पर प्रभाव दे रखा है और नीचे जो है चार ऑप्शन दे रखे हैं। आपको बताना है कौन सा सही सुमेलित होगा। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं। मैं इस प्रश्न में आपको 10 सेकंड तक का समय दे रहा हूँ ताकि आप इसमें सोच सकें। कार्बन मोनोऑक्साइड कहीं पर भी आपको गैस दिखे तो ये सबसे हानिकारक गैस कहीं ना कहीं मानी जाती है, तो आप थोड़ा सा उससे गैस भी जो है वो कर सकते हैं। हालांकि कहीं ना कहीं यहाँ पर जो प्रदूषक दे रखे हैं वो सभी हानिकारक ही हैं, परंतु एक अन्य ऑप्शन के तौर पर यदि आपको कहीं देखने को मिले तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। तो ए बी सी डी एक तरफ प्रदूषक एक तरफ प्रभाव है, आपको बताना है कौन सा जो है वो सही होगा। I hope अब तक आपने सोच लिया होगा। तो चलिए बता देते हैं पहले कौन सा मैच होगा इसमें, फिर हम उत्तर की बात करेंगे। तो जो कार्बन मोनोऑक्साइड है ये जो है इससे श्वास संबंधी रोग होता है कार्बन मोनोऑक्साइड से। नाइट्रोजन के जो ऑक्साइड हैं इसकी बात करें तो ये जो है वो केंद्रीय नर्वस सिस्टम जो है इस पर प्रभावित या इसको प्रभावित करता है। फिर अगला है धूलकण। धूलकण की बात करें तो ये लिवर और जो किडनी है उसको क्षति पहुंचाता है। और चौथा हमारा बचा सीसा, ये जो है वो कैंसर जो है इसके प्रमुख कारक के रूप में आता है। तो आपका ऑप्शन जो है वो ऑप्शन नंबर फोर सही हो जाएगा, जिसमें लिखा था C D A B. C D A B आपका ऑप्शन फोर जो है वो सही हो जाएगा। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। कुछ चीज़ें किसी प्रैक्टिस सेट में कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट होती हैं, तो एक आध चीज़ या तो आप डायरेक्ट उसको याद कर लीजिए, या तो कहीं पर यदि आप नोट बनाए हैं पहले से उसमें जो है वो नोट डाउन करते चला करिए, क्योंकि काफ़ी बार चीज़ें देखने के बाद इंसान भूल जाता है, तो नोट करते हुए चला करिए। अगला प्रश्न 142 है, निम्नलिखित में से कौन सा भारत का प्रसिद्ध टाइगर रिजर्व नहीं है, आपको बताना है। काफ़ी बार क्या होता है, टाइगर रिजर्व देखा तुरंत गिर गुजरात इस टाइप से ऑप्शन लगा दिया, आगे नहीं पढ़ा नहीं तो ये गलती हो जाती है। आपको बताना है कौन सा प्रसिद्ध टाइगर रिजर्व नहीं है। तो चलिए बात करते हैं उत्तर की। सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर टू काजीरंगा। काजीरंगा आप जानते हैं एक सींग वाला जो गैंडा है उसके लिए प्रसिद्ध है। अगला है एजेंडा 21 का संबंध किससे है, आपको बताना है। चार ऑप्शन है। पहला ऑप्शन है सुरक्षा परीक्षण को संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव की रिपोर्ट। दूसरा ऑप्शन है विकासशील देशों की मांग का चार्टर। तीसरा ऑप्शन है रियो में पृथ्वी शिखर सम्मेलन का दस्तावेज। और चौथा ऑप्शन है भारत का 21वीं शताब्दी को शुभारंभ करने हेतु आधुनिकीकरण का कार्यक्रम। तो आपको बताना है कौन सा सही होगा। सही उत्तर आपका ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा, जो रियो में पृथ्वी शिखर सम्मेलन है उसका दस्तावेज जो है वो था एजेंडा 21।
ध्यान रखिएगा, ऑप्शन तीन आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न 144 है, पर्यावरण में अवांछनीय परिवर्तन करने से कौन सा संकट उत्पन्न होने लगा है? चार ऑप्शन आपको बताना है कौन सा सही होगा। तो सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर टू, पारिस्थितिक संकट उत्पन्न हो जाएगा। ऑप्शन टू जो है आपका सही हो जाएगा। देखिए अन्य ऑप्शन भी ऐसे हैं जो काफ़ी कंफ्यूज कर सकते हैं, जैसे कि जैव संकट, आप हो सकता हो इस पर भी टिक लगा के आए, तो इस चीज़ का विशेष ध्यान रखिएगा कि काफ़ी ऑप्शन मिलते जुलते होते हैं और इंसान उसी में गलती कर देता है। ध्यान रखिएगा ऑप्शन टू आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न 145 है, जैव भार में सम्मिलित है, कौन सा है सही होगा ये आपको बताना है। तो जैव भार में सम्मिलित बात करते हैं उत्तर की, सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर फोर, समस्त जीव जो है आपका सही हो जाएगा। बात करते हैं अगले प्रश्न की। इसके अलावा आप सभी से रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक ना किया हो तो लाइक भी अवश्य कर दीजिएगा। प्रश्न है आपका अगला 146, पारिस्थितिकी की शाखा नहीं है, कौन सी नहीं है आपको बताना है। तो वन टू थ्री फोर में से सही हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर फोर, पर पारिस्थितिकी ये जो है वो पारिस्थितिकी की शाखा नहीं है, जबकि पादप पारिस्थितिकी, आवास पारिस्थितिकी, स्व पारिस्थितिकी ये सभी जो है वो शाखा हैं, परंतु आपसे पूछा था कौन सी नहीं है, तो आपका ऑप्शन फोर जो है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न कह रहा है निम्न में से जल की बीओडी को बढ़ाता है, तो इन चारों में से कौन सा सही होगा ये आपको बताना है। बीओडी की फुल फॉर्म होती है बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड। तो चलिए बात करते हैं उत्तर की, सही उत्तर कौन सा होगा? सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर तीन, शर्करा मिलके अपशिष्ट जो है वो सही हो जाएगा। ये जो है वो जल में बीओडी जो है उसको बढ़ाता है। अगला प्रश्न 148 है, यद्यपि भारत जो है उसकी जनसंख्या विस्मयकारक गति से बढ़ रही है, किंतु पक्षियों की संख्या तेजी से घट रही है, क्योंकि? प्रश्न आपने समझा। अब चार कथन देखते हैं। जैसे कि आपको पता होगा कि जो आपका लेटेस्ट सिलेबस है उसमें पेडागॉजी के प्रश्न को भी शामिल करने की बात की गई है। तो आप ये जो देख रहे हैं CTET के पैटर्न पर आधारित प्रश्न, ये आपको आपके पेपर में भी देखने को मिल सकता है। तो अब बात करें प्रश्न की, तो क्योंकि शिकारियों की संख्या में असाधारण वृद्धि हुई है, आप कह सकते हैं हाँ ये ऑप्शन हो सकता है। नीचे मैं आपको ऑप्शन भी दिखा देता हूँ। दूसरा है ऑप्शन कि जैविक कीटनाशक तथा जैविक उर्वरक का बड़े पैमाने पर उपयोग हो रहा है। तीसरा ऑप्शन है पक्षियों के वास स्थानों में बड़े पैमाने पर कटौती हुई है, ये आपका ऑप्शन ज़्यादा सही है। चौथा ऑप्शन है कीटनाशक उर्वरकों तथा मच्छरों को भगाने वाली दवाओं का बड़े पैमाने पर उपयोग हो रहा है। ये वाले ऑप्शन जो है इसमें आपका ऑप्शन नंबर बी भी आ रहा है और कहीं ना कहीं ऑप्शन नंबर वन की थोड़ी बहुत बातें भी आ रही हैं, तो आपका ऑप्शन डी भी हो सही हो सकता है, ऑप्शन सी भी सही हो सकता है। वन वाला जो है हर जगह लागू नहीं होता तो आपका वन नहीं होना चाहिए, तो उसके आधार पर आपका ऑप्शन सी व डी सही है, वन जो है वो सही होगा।
कि पक्षियों के वास स्थानों में बड़े पैमाने पर कटौती हुई है और दूसरा कि कीटनाशक, उर्वरक तथा मच्छरों को भगाने वाली जो दवाएं हैं उनका बड़े पैमाने पर उपयोग हो रहा है। आपका ऑप्शन नंबर वन भी सही है कि शिकारी जो है उनकी संख्या में असाधारण वृद्धि हुई है, परंतु वर्तमान यदि दृष्टि से देखें तो वो अब चीज़ें देखने को नहीं मिलती, इसलिए आपका ऑप्शन ए सही नहीं होगा, सी व डी जो है वो सही होगा। अगला प्रश्न है एक सौ उनचास है, सबसे स्थायी पारिस्थितिक तंत्र है। तो आप सभी जानते हैं सबसे स्थायी पारिस्थितिक तंत्र समुद्र होता है। आपका ऑप्शन फोर जो है वो सही हो जाएगा। और अगला और इस वीडियो का लास्ट प्रश्न है आपका कि जैव सुरक्षा बायोसेफ्टी का कार्टाजेना प्रोटोकॉल निम्नलिखित केंद्रीय मंत्रालयों में से कौन कार्यान्वित करता है? काफ़ी अच्छे प्रश्न है, आप मैं फिर से इसको रिपीट कर रहा हूँ कि जैव सुरक्षा बायोसेफ्टी का कार्टाजेना प्रोटोकॉल निम्नलिखित में से केंद्रीय मंत्रालयों में से कौन कार्यान्वित करता है? तो ऑप्शन पहला है विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय, दूसरा है स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय, तीसरा है पर्यावरण एवं वन मंत्रालय और चौथा है रसायन एवं उर्वरक मंत्रालय। तो चलिए बात कर लेते हैं उत्तर की, कौन सा सही होगा। सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर तीन, पर्यावरण एवं वन मंत्रालय। ऑप्शन तीन जो है आपका सही हो जाएगा। तो इसी के साथ हमारा ये सेट जो है वो कंप्लीट होता है तीस प्रश्न का। आपके तीस में से कितने प्रश्न सही रहे, वीडियो का मेन कमेंट जो है वहाँ पर अवश्य बताइएगा। इसके साथ साथ जो मैंने ऊपर प्रश्न पूछा था उसका भी उत्तर वीडियो के मेन कमेंट में अवश्य बताइएगा कि कार्बन क्रेडिट की संकल्पना किस से जो है वो उद्भूत जो है वो हुई है। वहाँ पर चार ऑप्शन भी दिए गए थे। तो इसी के साथ ये हमारा सेट कंप्लीट होता है। आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, नए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि आगे आने वाला कोई भी आपसे वीडियो मिस ना हो। तो मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू फॉर वॉचिंग।